इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Rebitec DSR Capsule एक कॉंबिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल अपच के लक्षणों जैसे हार्ट बंद, पेट में दर्द दिया, जलन जैसे, लक्षणों में राहत देकर gastroesophagal reflux disease, यानि की acid reflux और peptic ulcer disease का इलाज करने के लिए किया जाता है. यह acid को भी बैसर करता है और पेट की परेशानी को कम करने के लिए gas को आसानी पास होने में मदद करता है. Rebitech DSR capsule को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी के अनुसार बिना भूजन के लिया जाता है. डोज आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी. डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें. अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. अपनी healthcare team को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रही हैं क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं. सबसे सामाने side effect diarrhea यानि की dust, पेट में दर्द, मूह में सूखापन, सिर दर्द, पेट फूलना यानि की gas बनना और कमजोरी हैं. इन में से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतोर समय के साथ सही हो जाते हैं. अगर आप इन में से किसी भी side effect को लेकर चिंतित हैं, तो अपने doctor से बात करें. इस दवा से आपको चक्कर या नींद आ सकती हैं. इसलिए जब तक आप यह नजान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं. तब तक drive या ऐसा कोई काम न करें जिसमें मानसिक focus की आवशक्ता होती है. यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्यूंकि इस से आपको अधिक नींद आ सकती है. लाइफ स्टाइल में परिवर्तन जैसे ठंडा दूद लेना और गरम चाय, कॉफी, मसालेदार भोजन या चॉकलिट से बह पान करवा रही हैं, तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइक पर क्लिक करें, और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद.